जय हिंद दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप धनी का वन फ्रीडम कार्ड कैसे कैंसिल यानी बंद कर सकते हैं या डीएक्टिवेट कर सकते हैं। और मैं आपको Dhani Credit Card के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं कि क्या आपको धनी का क्रेडिट कार्ड लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। और मैं आपको ये बताऊंगा कि मैं अपना धनी का क्रेडिट कार्ड क्यों बंद करना चाहता हूँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बता दूं कि धनी का क्रेडिट कार्ड लेना बहुत आसान है, कोई भी आसानी से अप्लाई कर सकता है और उसका क्रेडिट कार्ड बन भी जाता है, क्योंकि क्रेडिट कार्ड देकर ये लूटने का काम करते हैं। जब आपका धनी का क्रेडिट कार्ड बन जाता है तो आपको पहली बार इसे यूज करना होता है। पहली बार यूज करने से पहले आपको 199 प्लस 18% जीएसटी पे करना होता है। और आपने धनी का क्रेडिट कार्ड अगर एक बार यूज कर लिया तो आपका बुरा टाइम चालू हो जाता है। मैंने एक बार इसे रिचार्ज के लिए यूज कर दिया, इसके बाद में मैंने दो महीने बाद इसका एप्लीकेशन जब ओपन किया तो देखा कि मैंने तो पाँच सौ अठारह रुपये का लोन लिया है, लेकिन मैंने इस लोन को नहीं लिया था। फिर मैंने देखा कि आप इस क्रेडिट कार्ड का यूज करें या ना करें, आपको हर महीने एक सौ निन्यानवे प्लस अठारह परसेंट जी एस टी आपको देना ही देना होगा, आप क्रेडिट कार्ड का यूज करें या ना यूज करें। इसी तरीके से मैंने यानी इसने मुझसे तेरह सौ पचासी रुपये लूट लिए। और इसका लिमिट भी बहुत ख़राब है। लिमिट आपको देगा पाँच हज़ार, लेकिन आप इसका केवल दस परसेंट मतलब पर डे आप केवल पाँच सौ रुपये यूज कर सकते हैं। कि लिमिट तो पाँच हज़ार का रहेगा, लेकिन पर डे केवल पाँच सौ यूज कर सकते हैं, उससे ज़्यादा आप यूज नहीं कर सकते। तो मैंने इस क्रेडिट कार्ड को बंद करने की सोची और कस्टमर केयर के पास फ़ोन लगाने लगा, बट कस्टमर केयर लगातार बिजी, लगातार बिजी, इसलिए मैंने एक दूसरा सॉल्यूशन लेकर आया हूं। और मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप खुद बिना किसी कस्टमर केयर के पास फ़ोन लगाए अपना क्रेडिट कार्ड हमेशा के लिए बंद कर सकते हैं। तो चलिए बताते हैं। एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि आपको इसका क्रेडिट कार्ड बंद करने के लिए एक बात ज़रूरी है कि अगर आपने इससे पहले इस क्रेडिट कार्ड से यूज किया है, अगर आपके क्रेडिट कार्ड में कोई भी अगर लोन है तो सबसे पहले आपको उसको पे करके जीरो करना होगा, तभी आप इस क्रेडिट कार्ड को बंद कर सकते हैं। अगर कोई भी पैसा आपने क्रेडिट कार्ड से निकाला होगा और उसे पे नहीं किए होंगे तो आप इस क्रेडिट कार्ड को कैंसिल यानी कि बंद नहीं कर सकते। तो मैं इसका एप्लीकेशन ओपन कर लेता हूँ। देखिए बताता हूँ, यहाँ पर लिखा है ना कि आपका जो क्रेडिट कार्ड का लिमिट है वो पाँच हज़ार है, बट आप केवल टेन परसेंट यूज कर सकते हैं, यानी पाँच सौ पर डे यूज कर सकते हैं। लेकिन मैं सारा पे कर दिया हूँ। देखिए लिखा ड्यू नाउ, यानी कि इस टाइम मेरा जीरो बैलेंस।
बकाया है, तो मैं सारा पेमेंट कर चुका हूँ। पेमेंट करने के बाद में आपको एक ऑप्शन दिखेगा नीचे वन फ्रीडम कार्ड, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। इसके बाद आपको नीचे ऑप्शन दिखेगा सेटिंग का, उस पर क्लिक करेंगे। एक ऑप्शन दिखेगा कैंसिल प्लान, उस पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप कैंसिल प्लान पे क्लिक कर देंगे, इसके बाद लिखेगा आर you sure, क्या आप बंद करना चाहते हैं। इसके मतलब ये कि अगर आप बंद करेंगे तो आपका ये जो बेनिफिट है आ, कि आपको जीरो परसेंट इंटरेस्ट का और टू परसेंट ऑल ट्रांजेक्शन पे जो कैशबैक मिलता है किसी काम का तो है नहीं। तो आपको दो ऑप्शन मिलेंगे कि आप इसे बंद करना चाहते हैं नो या एस पे, तो आपको एस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप एस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, आपके सामने एक ऐसा ऑप्शन आएगा एप्लीकेशन कैंसिल। ये एप्लीकेशन कैंसिल का मतलब ये नहीं है कि आपका एप्लीकेशन कैंसिल हो गया, इसका मतलब है कि आप अपने क्रेडिट कार्ड को कैंसिल कर ले, इसलिए लिखा है। इसके लिखने का तरीका भी बहुत घटिया है और क्रेडिट कार्ड तो बहुत ज़्यादा ही घटिया है। तो यहाँ पर लिखा कि आप इसे कभी भी चालू कर सकते हैं, अगर आपने इसे बंद कर दिया तो आप इस इससे बाद में कभी भी चालू कर सकते हैं। तो आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। अब आपका क्रेडिट कार्ड तो बंद हो चुका है, लेकिन आपको इसका ट्रांजैक्शन भी बंद कर देना होगा। इसके बाद दोबारा देखिए यहाँ क्रेडिट कार्ड है मेरा, इसके नीचे एक ऑप्शन देखिएगा सेटिंग, दोबारा आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और ऑप्शन देखिएगा कार्ड, उस पर आपको क्लिक कर लेना होगा। जैसे ही आप कार्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, सबसे कॉर्नर ऊपर जो राइट कॉर्नर में लिखा ऑन, उसको आपको ऑफ कर देना है कि आपका जो ये क्रेडिट है कार्ड है ये भी ऑफ हो जाए, यानी ऑल ट्रांजेक्शन ऑफ हो जाए। देखिए मेरा यहाँ पर लिखा है कि अवेलेबल बैलेंस क्या है, जीरो बैलेंस है, और यानी कि मेरा जो है ये अकाउंट पूर्णतः बंद हो चुका है। यहाँ आप देख सकते हैं कि आपके अवेलेबल नाउ जो है वो जीरो रुपये है। जीरो रुपये का मतलब है कि आपका क्रेडिट कार्ड बंद हो चुका है। मैं आपको दोबारा इसको ओपन करता हूँ, फिर दिखाता हूँ। मैंने दोबारा धनी ऐप को ओपन किया। ओपन करने के बाद में देखिए यहाँ पर लिखा है कि अवेलेबल नाउ इज़ जीरो रुपये, यानी कि जीरो रुपये अवेलेबल है। इसका मतलब कि आपका क्रेडिट कार्ड अब पूरी तरीके से बंद हो चुका है। अगर आप दोबारा इसे अप्लाई करना चाहते हैं तो एक्टिव नाउ पे क्लिक करेंगे और ये दोबारा ये क्या हो जाएगा, अप्लाई हो जाएगा। या आप सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और वहाँ पर एक्टिव का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक करें कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा है कंग्रेचुलेसन कि अगर आप दोबारा इसे री अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका लिमिट होगा दस हज़ार, लेकिन आपको पे करने होगा एक सौ निन्यानवे रुपये प्लस छत्तीस रुपये जी एस टी, यानी दो सौ पैंतीस रुपये आप पे करेंगे, फिर आपका क्रेडिट कार्ड क्या हो जाएगा, ऑन हो जाएगा। बट मैं दोबारा इसे ऑन करना नहीं चाहता हूँ। आप अवेल नाउ पे क्लिक करेंगे तो दोबारा ये आपका क्रेडिट कार्ड ऑन हो जाएगा, बट मैं इसे ऑन करना नहीं चाहता हूँ, हमेशा के लिए इसे बंद करना चाहता हूँ। तो अब मेरा क्रेडिट कार्ड यहाँ से बंद हो चुका है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, ताकि जैसे ही मैं ऐसे वीडियो दोबारा अपलोड करूँ आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुँच जाए।